Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। हाल ही में जो Twitter है, Twitter ने COVID 19 के जो पोस्ट हैं, सौ से ज़्यादा पोस्टों को Remove किया है। इस पे अगर आप देखोगे तो बहुत सारे आर्टिकल भी पब्लिश हुए हैं और भारत सरकार ने कहा था Twitter से कि जल्द से जल्द जो है इनको डिलीट करो, क्योंकि COVID 19 के जो पोस्ट है वो आपको बहुत ही जो है एंटी गवर्नमेंट देखने को मिलेगा। इनफैक्ट एंटी गवर्नमेंट भी नहीं कहना चाहिए, एंटी गवर्नमेंट तो है ही, प्लस इसके अलावा जो है जो गलत न्यूज़ है ये उनको प्रमोट कर रहे थे। बेसिकली जो फेक न्यूज़ है उनको ये यहाँ पे बता रहे थे और इसी के लिए भारत सरकार ने एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया है कि Twitter जल्द से जल्द जो है ये पोस्टों को डिलीट किया जाए। अब डिलीट किया जाने का मतलब ये है कि इसको भारत में नहीं देखा जा सकता इन पोस्टों को, लेकिन भारत के बाहर जो भी लोग इसको यूज़ कर रहे हैं उनको ये ज़रूर दिखेगा। तो सोशल मीडिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है इन्फॉर्मेशन का। इन्फॉर्मेशन लेने के लिए भी बहुत अच्छा सोर्स है और इन्फॉर्मेशन देने के लिए भी बहुत अच्छा सोर्स है। अगर मान लो आज के समय इस Twitter का, इस फेसबुक का, इस व्हाट्सएप का हम बहुत अच्छी तरीके से यूज़ करें तो बहुत सारे लोगों को जो है यहाँ पे बेनिफिट हो सकता है। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आपके शहर में, आप जिस भी शहर में रहते हो, ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आप अपने जो सोशल पेज है, आपके सिटी का एक सोशल पेज होगा, उसमें जो है गवर्नमेंट का डाटा आप देख सकते हो, ठीक है। कितने बेड्स इन्फॉर्मेशन है, क्या इन्फॉर्मेशन है, कितने बेड्स कहाँ खाली हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन आप पोस्ट कर सकते हो अपने फेसबुक, व्हाट्सएप और Twitter पे, ठीक है, इंस्टाग्राम पे। तो इससे जो है लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। इन सब ऐप्स को लोग जो है अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ क्रिटिसाइज़ करने के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन कुछ लोग इस तरीके से पोस्ट कर देते हैं जिससे लोगों के मन में बहुत ही दहशत भर जाती है, लोगों को बहुत ज़्यादा डर लगने लगता है। इनफैक्ट आप खुद सोच के देखो, मान लो आपका कोई फैमिली रिलेटिव हॉस्पिटल में एडमिट हो या घर पे हो, वो कोविड पॉजिटिव हो, और तब कुछ ऐसी फेक न्यूज़ आए आपकी सिटी को रिलेटेड, तो आप क्या पैनिक नहीं होगे? तो बेसिकली यहाँ पे यही हुआ है और एक सबसे बड़ा कारण यही है कि लोगों में पैनिक ना हो, मिस इन्फॉर्मेशन ना फैले, इसलिए जो है भारत सरकार ने सौ से ज़्यादा जो COVID 19 पोस्ट हैं, जो ट्वीट्स हैं, उनको डिलीट किया है। और काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कि क्यों भारत सरकार ने ऐसा किया, कौन-कौन सी वो ट्वीट्स हैं जिनको जो है डिलीट यहाँ पे किया गया है। यह आर्टिकल टाइम्स ऑफ इंडिया का है, Twitter remove post against government Covid handling. तो सिंपल देखो, Twitter ने क्यों Remove किए पोस्ट? वो सरकार के अगेंस्ट में थे। अब सरकार के अगेंस्ट थे मतलब जो कोविड हैंडलिंग का जो प्रोसीजर है उसके ही अगेंस्ट में थे। देखो पहली बात तो भारत में केसेस आपको बहुत ही बढ़ते हुए नजर आएंगे, तीन लाख के आसपास आपको केस देखने को मिलेंगे, प्लस बेड्स की कमी, वेंटिलेटर्स की दिक्कत, ऑक्सीजन की कमी, इन सब को लेके आपको बहुत सारे जो है ट्रेंडिंग टॉपिक्स, ट्रेंडिंग जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। मोदी मेक डिजास्टर्स और भी जो बहुत सारे हैशटैग हैं वो आपको देखने को मिलेंगे और बहुत सारे जो पोस्ट हैं वो आपको अलग-अलग तरीके के पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। अब सिंपल भारत सरकार ने इन पे ये डिसीजन लिया कि इनको जल्द से जल्द जो है यहाँ पे Remove करो, क्योंकि ये जो है लोगों में बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। देखो, देखो वैसे ही लोग डरे हुए हैं और उसके ऊपर ये न्यूज़ आती है कि हमको मतलब ऑक्सीजन नहीं मिल रही, वेंटिलेटर नहीं मिल रहे, और इनफैक्ट बहुत सारे लोग जो है फेक न्यूज़ यहाँ पे फैला रहे हैं, इस वजह से इन पोस्टों को जो है डिलीट किया गया है।
उसके पहले just go to Google Play Store, download M M academy app और आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप यहाँ पे दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप पीडीएफ भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। अब हुआ क्या है तो भारत सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से यह कहा है कि 100 से ज़्यादा पोस्ट को जो है डिलीट करिए, क्योंकि ये बहुत ही पैनिक क्रिएट कर रहे हैं। वैसे ही COVID 19 सिचुएशन जो है वर्स्ट हो चुकी है भारत में और उसी के रिलेटेड आपको जो है जो ट्वीट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। COVID 19 सिचुएशन जो है भारत में उससे काफ़ी अनरिलेटेड आपको देखने को मिलेंगे। जो सिचुएशन है ही नहीं वो यहाँ पे बता रहे हैं और ये जो पोस्ट है यहाँ पे मिस इन्फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं। अब अगर मैं ट्वीट्स की बात करूँ तो किस तरीके की ट्वीट्स हमको देखने को मिल रही हैं, तो बेसिकली मोदी मेड डिजास्टर ये हैशटैग चल रहा है, प्लस जो कुंभ मेला है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि ये जो पोस्ट है, वैसे तो फेक अकाउंट्स जो होते हैं वो इस तरीके के हैशटैग जो है ट्रेंडिंग में करते हैं, प्लस जो ट्वीट करनी होती है फेक अकाउंट से आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं था। जो वेरीफाइड अकाउंट्स है, वेरीफाइड अकाउंट कौन से होते हैं, तो जिनमें ब्लू मार्क होता है, आपने देखा होगा Twitter पे, इनको जो है वेरीफाइड अकाउंट्स कहा जाता है। 24 अप्रैल को जो माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट है Twitter, उन्होंने करीब 50 पोस्ट को जो है Remove किया है अपने प्लेटफॉर्म से। और ये जो आदेश है इनको सरकार ने दिया था। सरकार ने ये कहा था कि जल्द से जल्द जो है इनको यहाँ पे डिलीट करो, क्योंकि ये जो है बहुत ही ज़्यादा पैनिक क्रिएट कर रहे हैं। अगर हम इन ट्वीट्स की बात करें तो ये जो ट्वीट्स हैं ये बेसिकली जिस तरीके से केंद्र सरकार COVID 19 जो पेंडेमिक है उसको हैंडल कर रही है उसके बारे में यहाँ पे बता रहे हैं कि किस तरीके से जो है केसेस बढ़ रहे हैं और भारत सरकार यहाँ पे कुछ नहीं कर रही है। शॉर्टेज ऑफ बेड्स है, बेड्स की बहुत ज़्यादा कमी है, मेडिकल ऑक्सीजन जो है यहाँ पे नहीं मिल रही। देखो शॉर्टेज तो है, लेकिन जिस तरीके से ये ट्वीट्स कर रहे हैं, जिस तरीके से ये मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं, ये बहुत ही गलत है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रिकमेंडेशन पे जो मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स है उन्होंने ये कहा है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कि जल्द से जल्द जो 100 पोस्ट हैं उनको आप डिलीट करो, जो यहाँ पे पैनिक क्रिएट कर रहे हैं, जो पोस्ट मिस इन्फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं उनको जल्द से जल्द जो है डिलीट किया जाए। अब अगर इनको डिलीट कर रहे हैं तो कुछ बहुत ही बड़ा कारण होगा। तो जी हाँ देखिए, अब इन सब पोस्टों को क्यों डिलीट किया गया, देखिए ऑफिशियल अगर आप देखोगे तो ऑफिशियल डेटा के हिसाब से इनका ये कहना है कि भारत सरकार की नज़रों में ये जो ट्वीट्स हैं ये बिल्कुल फेक हैं, ये मिस इन्फॉर्मेशन यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं, जिससे लोगों के बीच में काफ़ी जो है फेक न्यूज़ जा रही है, बहुत ही फेक मैसेज जा रहे हैं और इससे जो है लोगों का मनोबल जो होता है वो टूटता ही जा रहा है। देखो अगर फॉर एग्जांपल आपके घर में कोई COVID 19 पॉजिटिव है और अगर आपको ऐसी न्यूज़ मिलती है आप जिस जगह पर रह रहे हैं वहाँ पे आपको ना बेड्स की अवेलेबिलिटी है ना ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी है, ठीक है, लेकिन सच कुछ और है, तो इस न्यूज़ से आपको भी जो है काफ़ी पैनिक होगा और इस छोटी सी एक फेक न्यूज़ से आप बहुत ही बड़ी समस्या में पड़ सकते हैं। अब ये जो फेक इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है ये किस तरीके की है, देखिए इनमें से कुछ तो COVID 19 की जब फर्स्ट वेव थी उनके कुछ वीडियोस वायरल किए गए, कुछ इमेजेस यहाँ पे पोस्ट किए गई, कुछ विजुअल्स यहाँ पे बताए गए और ये जो है काफ़ी सेंसिटिव पोस्ट थे जो COVID 19 के प्रोटोकॉल हैं उनको लेके बहुत ही बड़ी मिस इन्फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यह है कि कोई भी फेक अकाउंट जब ट्वीट करता है तो वो तो माना जाता है कि हाँ फेक अकाउंट है, ये गलत तरीके से जो है यहाँ पे मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं। लेकिन अगर आप इस न्यूज़ में देखोगे तो जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ है ना, जो वेरीफाइड अकाउंट्स हैं, वो यहाँ पे ट्वीट्स कर रहे हैं और उनके ट्वीट्स को जो है Remove किया गया है। जैसे मैं आपको बताता हूँ तो कांग्रेस के जो स्पोक पर्सन है पवन खेड़ा, फिर member of parliament Revanth Reddy, फिर वेस्ट बंगाल के जो मिनिस्टर हैं, एबीपी न्यूज़ के जो एडिटर है पंकज झा, विनीत कुमार सिंह जो एक्टर है, film maker Avnish Das. So basically बहुत सारे जो सेलिब्रिटीज़ हैं, बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट पर्सन हैं, ठीक है, जिनके वेरीफाइड अकाउंट्स हैं, उनके जो हैं ट्वीट्स यहाँ पे डिलीट किए गए हैं। अब ये सब सुनने के बाद आप ये सोच रहे हो कि भारत सरकार बिल्कुल नहीं चाहती कि कोई भी उनके खिलाफ जो है ट्वीट करे। देखो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गवर्नमेंट क्रिटिसिज्म को बिल्कुल जो है welcome करती है, लेकिन जो जेन्युइन रिक्वेस्ट होती है हेल्प की उनको, अगर आप क्रिटिसिज्म कर रहे हो तो उसके साथ साथ आप एक सजेशन भी दे सकते हो कि हमको जो है कुछ इस तरीके से वर्क करना चाहिए जिससे जो है हम COVID 19 के अगेंस्ट में जो है इस तरीके से हम लड़ सकते हैं। सिंपली क्रिटिसाइज़ करो, क्रिटिसाइज़ ज़रूर करो, लेकिन उसके साथ साथ जो है यहाँ पे सॉल्यूशन भी दो कि हम किस तरीके से जो है मदद कर सकते हैं। अभी क्रिटिसिज्म से ज़्यादा जो है मदद की ज़रूरत है और बेसिकली भारत सरकार ये कहती है कि हम जो है जो भी सोशल मीडिया का मिसयूज़ करेगा और उसके खिलाफ हमको जो भी कदम लेने पड़ेंगे हम बिल्कुल यहाँ पे लेंगे और हो सके तो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो बेड्स को लेके इन्फॉर्मेशन है, ऑक्सीजन को लेके इन्फॉर्मेशन है, प्लस जो वेंटिलेटर्स को लेके इन्फॉर्मेशन है, अपनी सिटी में आप देख सकते हो, ठीक है, वो आप पोस्ट कर सकते हो, उनको आप पोस्ट करो जिनको ज़रूरत है, जिनको प्लाज्मा की ज़रूरत है, वो आप पोस्ट करो, तो इससे जो है काफ़ी लोगों को हेल्प मिलेगी। और अभी के लिए इतना ही। और भारत सरकार ने 100 से ज़्यादा पोस्ट को जो है यहाँ पे डिलीट कर दिया है और I hope कि आप जो है बहुत ही सेफ्टी को जो है यहाँ पे फॉलो कर रहे होगे। तो ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।